एक सीकर ने प्रश्न पूछा है, मैं अपनी सोच बदलना चाहता हूँ, बार बार प्रयास करने के बावजूद अपनी सोच बदल नहीं सका हूँ। इस नए साल पर मैं अपनी सोच बदलना चाहता हूँ, कृपया मुझे गाइड करें। देखिए, सबसे पहले तो नए साल के अवसर पर आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। देखिए, जहां तक अब आपकी सोच बदलने का सवाल है तो सोच ऐसे नहीं बदलेगी। सोच बदलने के लिए एक विधि होती है, उस विधि को थोड़ा सा समझेंगे तो आपको सोच बदलने में आसानी होगी। हमारे शास्त्रों में प्रकृति को त्रिगुणात्मक बताया गया है, यानी कि प्रकृति के अंदर तीन गुण होते हैं। पहला गुण प्रकृति का है सत्व, दूसरा है rajas और तीसरा है tamas. श्री श्री कृष्ण भगवान ने Gita में भी त्रिगुणात्मक प्रकृति का जिक्र किया है। sattva का मतलब होता है समझ, rajas का मतलब होता है सक्रिय बल यानी एक्टिव फोर्स, और tamas का मतलब होता है अक्रिय बल यानी इनर्शियल फोर्स। अब आपकी समझ कैसे चलेगी ये इस चीज के ऊपर निर्भर करता है कि आपका sattva कहां से आता है, यानी आपकी समझ कहां से आती है। मान लीजिए कि आपकी समझ दुनिया से की नकल करके आती है, यानी आपने अपनी समझ का विकास, साधारणतः हम अपनी समझ दुनिया से ही सीखते हैं क्योंकि सीखना तो हमारा इस दुनिया में ही हो पाता है। तो मान लीजिए आपकी समझ इस दुनिया से आई है, दुनिया की चालाकी को देख करके आपने अपनी समझ का विकास किया है, दुनिया के तौर तरीकों को देख करके आपने अपनी समझ का विकास किया है, तो इसका मतलब आपका sattva क्या है? sattva है आपका दुनिया से आई हुई समझ। जब आपका sattva दुनिया की समझ के ऊपर बेस्ड होता है, दुनिया से आई हुई समझ के ऊपर बेस्ड होता है, तो दुनिया जो है वो बन जाती है rajas और आप बन जाते हैं tamas. यानी दुनिया सक्रिय बल हो जाती है और आप हो जाते हैं अक्रिय बल, इनर्शियल फोर्स। अब मैं उदाहरण से आपको एक बात ये इसको समझाऊंगा तो आप आसानी से समझ पाएंगे। जैसे मान लीजिए कि आपको किसी ने गाली दी, तो गाली दे करके उसने क्या किया, आपके ऊपर एक सक्रिय बल लगाया, यानी इनिशिएट किया उसने आपके ऊपर, गाली उसने दी, आपको ऑफेंड किया, इनिशिएट किया आपके ऊपर ऑफेंस, यानी उसने सक्रिय बल लगाया आपके ऊपर गाली दे करके। अब आपकी समझ कहां से आती है? आपकी समझ आती है दुनिया से। दुनिया से आपने अपनी समझ का विकास किया है। तो अब आप किस तरह से सोचेंगे? आप इस तरीके से सोचेंगे कि आज मैंने इसकी गाली सह ली है तो कल ये और मुझे गाली देगा, तब और दिक्कत होगी, इसलिए मुझे इसको मारना जरूरी है, इसको मुझे पीटना जरूरी है। तो आप इस तरीके से अपनी सोच को चलाएंगे। अब चूंकि आपकी समझ दुनिया से आई है और आप बदला लेने की भावना से, गाली का प्रतिकार करने की भावना से अपनी समझ को चलाएंगे, तो उसका परिणाम क्या होगा?
परिणाम यह होगा कि आप उसको कितना बदला ले पाते हैं, कितना बदला ले नहीं ले पाते हैं, ये तो पीछे हो जाएगा। जब भी आप उस व्यक्ति को देखेंगे तो आप दुख से भर जाएंगे, आप नेगेटिव फीलिंग से भर जाएंगे, आप टेंस हो जाएंगे, आपका दिमाग काम करना बंद कर देगा, आपका चेहरा लाल हो जाएगा। और जितनी बार वो व्यक्ति आपको दिखाई देगा उतनी बार आप डिस्टर्ब होते चले जाएंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अब वो व्यक्ति हमें, उसकी व्यक्ति की जो अपीयरेंस है वही आपके ऊपर अब एक्टिव फोर्स का काम कर रही है। आपके सामने आएगा, बस वो आपकी शक्ति को क्षीण कर देगा। आप अक्रिय होकर के बस उसको उसकी मौजूदगी में नेगेटिव फील करने के सिवाय कुछ नहीं कर पाएंगे। जब भी आपके सामने पड़ेगा वो आपको परेशान कर देगा। तो कहने का मतलब क्या हुआ, अब उसकी आपके जीवन का नियंत्रण किसके हाथ में चला गया? अब आपके नियंत्रण उसके हाथ में चला गया। तो इस तरीके से जब दुनिया से पैदा होने वाली समझ आपका गाइडिंग फोर्स बन जाती है तो दुनिया आपके ऊपर एक्शन लेना शुरू कर देती है, दुनिया की सक्रियता आपके ऊपर बढ़ जाती है और आप बेबस होकर के सिर्फ नेगेटिव सोच चलाने के, नेगेटिव फीलिंग चलाने के आप कुछ नहीं कर पाते। अब मान लीजिए कि आप इसी चीज को थोड़ा सा बदल दीजिए। ना, आपका सत्व है, सत्व यानी जो आपका तृतीय बल है, इस बल को या तृतीय गुण है या आपकी जो समझ है, इस समझ को दुनिया से ना कॉपी करके आप इसको शास्त्र से कॉपी कीजिए, यानी ज्ञान से आप अपनी समझ का विकास कीजिए। तो ज्ञान से जब आप समझ लेंगे तो क्या होगा? ज्ञान से जब आप समझ लेंगे तो उसका परिणाम यह होगा कि उस व्यक्ति ने जब आपको गाली दी तो आप क्या सोचेंगे? आप ये नहीं सोचेंगे कि उसने मुझे गाली दी, मुझे उसका प्रतिकार करना चाहिए, मुझे ऐसे करना चाहिए, वैसे करना चाहिए। आप ये सोचेंगे कि इसकी बैकग्राउंड ही ऐसी है, इसकी अपब्रिंगिंग ही ऐसी है, इसका एनवायरनमेंट ही ऐसा है, ये गाली ये नहीं दे रहा है, गाली इसकी परवरिश का परिणाम है, इसकी इसमें कोई गलती नहीं है। इस व्यक्ति का जो व्यवहार है वो व्यवहार इसके एनवायरमेंटल फैक्टर्स के द्वारा, इसकी बैकग्राउंड के द्वारा गवर्न्ड है। तो आप जान जाएंगे कि इसकी कोई कसूर नहीं है। आप ये जान जाएंगे कि इसका जो पारिवारिक परिस्थिति है वो पारिवारिक परिस्थिति खराब है, इसकी जो सिचुएशन है वो मन स्थिति इसकी ठीक नहीं है। तो आप उसके फ्रेम ऑफ रेफरेंस में जाकर के सोच पाएंगे, उसके पर्सपेक्टिव में जाकर के सोच पाएंगे, उसके परिप्रेक्ष्य में जाकर के सोच पाएंगे, तो आप उसको फॉरगिव कर देंगे, आप एक क्षमापूर्ण अप्रोच उसके प्रति रखेंगे। आप कहेंगे कि चूंकि इसकी बैकग्राउंड में ही प्रॉब्लम है इसलिए इस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, इसलिए आप इसे इग्नोर कर देंगे। तो अब इसका परिणाम क्या होगा? इसका परिणाम ये होगा कि जब भी ये व्यक्ति अब आपके सामने पड़ेगा तो आप अंदर से एक इनवर्ड एक्सेप्टेंस रखेंगे, वो अंदरूनी रूप से आप उसके प्रति एक एक्सेप्टेंस रखेंगे।
और अंदरूनी रूप से एक्सेप्टेंस रखने का परिणाम क्या होगा? अंदरूनी रूप से एक्सेप्टेंस रखने का परिणाम यह होगा कि आपके अंदर की फीलिंग पॉजिटिव बनी रहेगी, आपकी सोच पॉजिटिव बनी रहेगी और आप आसानी से अपनी सोच को बदल सकेंगे। तो याद रखिए, जब आपका सत्व शास्त्र के ऊपर आधारित होता है, सत्व ज्ञान के ऊपर आधारित होता है, तो आपकी सोच बदल जाती है। अब आप क्या हो गए? आप सक्रिय हो गए, आपका बल सक्रिय हो गया। सत्व तो शास्त्र से आने वाली समझ हो गई, तो अब आप rajas हो गए, यानी अब आप एक्टिव फोर्स हो गए। और दुनिया क्या हो गई? दुनिया हो गई अक्रिय बल, यानी अब आप दुनिया के ऊपर फोर्स लगा सकते हैं, दुनिया आपके ऊपर फोर्स नहीं लगा सकती। इसका परिणाम क्या हुआ? परिणाम यह हो गया कि आपका जीवन आपके नियंत्रण में आ गया, आपके विचार आपके नियंत्रण में आ गए, आप जैसा विचार करना चाहेंगे वैसा विचार कर पाएंगे और इस प्रकार आप अपनी सोच को बदल पाएंगे। याद रखिए, <clears throat> जब आप अपनी सोच को बदल पाते हैं तभी आप दुख से प्रेम करना बंद कर पाते हैं, वरना चाहे संबंध किसी से भी हो, परिस्थितियां जीवन की कैसी भी हो, हर क्षण आप सिर्फ नेगेटिविटी और दुख से ही आपका साबका पड़ता है, आप उसी को अपना लेते हैं, उसी से आप प्रेम करते हैं। तो आपका ये प्रतिज्ञा, इसको जो है मैं अप्रिशिएट करता हूं कि आपने नव वर्ष पर अपनी सोच को बदलने का प्रयास किया। सोच को बदलने के लिए पहले अपनी समझ को बदलिए और दुख से प्रेम करना तब आप बंद कर पाएंगे और नए वर्ष पर आप एक नई ऊर्जा के साथ और एक नई पॉजिटिविटी, सकारात्मकता के साथ आप जी सकेंगे।